वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों कुवैत से आ रही है, बहुत ही बड़ी खबर है और काफ़ी बुरी खबर है उन इजिप्ट के वर्करों को लेकर। साथियों, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से कल के दिन ये अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि इजिप्ट के यानी मिस्र के कोई भी वर्कर यदि कुवैत में एंट्री लेते हैं बाई फ्लाइट, कोई भी वीज़ा लेकर, चाहे किसी तरह का वीज़ा हो, टूरिस्ट वीज़ा हो, वर्क वीज़ा हो, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा हो या फिर किसी तरह का भी वीज़ा हो, तो उन सभी वर्करों को वहाँ पे अब नौ कुवैती दिनार एक्स्ट्रा वहाँ पे आप उन लोगों को देना पड़ेगा। ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट दोस्तों कल के दिन वहाँ पे किया गया। अब दोस्तों ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जितने भी कुवैती नागरिक जो होते हैं, यदि वो मिस्र जाते हैं तो उन सभी कुवैतियों को वहाँ पे तीस डॉलर फ़ी देना पड़ता है। इसी वजह से ये कानून को भी कुवैत की तरफ से भी लगाया गया। तो साथियों, ये नियम काफ़ी दिनों से इजिप्ट के द्वारा ये नियम जो है वो लगाया गया था, तो इसी के वजह से वहाँ पे कुवैत की तरफ से भी नौ कुवैती दिनार तक का दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया है। तो जो भी मिस्री लोग यानी मिस्र के लोग जो भी वहाँ पे अब आते हैं तो उन लोगों उन लोगों को साथियों लगभग वहाँ पे नौ कुवैती दिनार देना पड़ेगा, जो कि नौ कुवैती दिनार दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो भी बहुत ही बड़ी खबर है। कबद की तरफ से दोस्तों, कबद एरिया के बारे में आप जानते होंगे साथियों, कबद एरिया में एक न्यू हेल्थ वहाँ पे हेल्थ क्लिनिक को खोला गया है। साथियों आप लोग को पता होगा जिसका नाम है कबद हेल्थ सेंटर, जो कि एफिलिएटेड है जहरा हेल्थ डिस्ट्रिक्ट से वो एफिलिएटेड होता है। तो उसको खुलने के बाद लगभग वहाँ पे बीस हज़ार से भी ज़्यादा एक्सपर्ट एक्सपर्ट इसमें वह working in eleven thousand farm, यानी दोस्तों इससे बीस हज़ार वर्करों को इससे बेनिफिट्स होगी, जिनमें से लगभग ग्यारह हज़ार फार्म में अलग अलग एरियाओं में वो लोग काम करते हैं। इनमें से सिर्फ वर्करों को ही फ़ायदा होगा दोस्तों, यानी दूसरे कंट्री के जो लोग वर्कर वहाँ पे आते हैं सिर्फ उन वर्करों को वहाँ पे इससे फ़ायदा होने वाला है। तो कबद एरिया में दोस्तों जो खोला गया है, जिसमें कबद एरिया में खोला गया साथियों, और उसे कबद हेल्थ सेंटर भी कहा जाता है, ये एफिलिएटेड है जहरा हेल्थ डिस्ट्रिक्ट से। अगली खबर की ओर साथियों चलते, जो कि बहुत ही बड़ी खबर है और काफ़ी बुरी खबर है। साथियों आपको बता दूं कि कुवैत में जितने भी एम्प्लॉय हैं जो कि फ्लोर मिल्क में काम करते हैं, वहां पे अब हंड्रेड परसेंट वहां पे कुवैतियों को ही रख अब कुवैतियों को ही कर दिया गया है। यानी दोस्तों जितने भी वहाँ पे वर्कर पहले काम करते थे उनमें से कुछ एक्सपर्ट भी थे, कुछ कुवैती भी थे, पर दोस्तों फाइनली वहाँ पे अनाउंसमेंट कर दिया गया है कुवैत फ्लोर मिल के तरफ से और बेकरी कंपनी के तरफ से कि हंड्रेड परसेंट वहाँ पे सिर्फ कुवैती एम्प्लॉय ही काम करते हैं, जितने भी वहाँ पे फ्लोर मिल्क हैं। बताया गया है दोस्तों कि इसमें लगभग bakery run up hundred percent Kuwaiti staff, यानी जितने भी वहाँ पे टेक्निकल में जितने भी स्टाफ है वो हंड्रेड परसेंट कुवैती हैं, जितने भी इंजीनियर्स एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में एम्प्लॉय हैं सभी के सभी कुवैती हैं। लगभग सात सौ वर्कर वहाँ पे काम करते हैं तीन शिफ्ट में, चौ चौ हफ्ते महीने में चौबीस दिन के चौबीसों घंटा काम होता है। तो दोस्तों जितने भी वहाँ पे वर्कर अब बाहरी थे सभी को निकाल दिया गया। तो सोचिए लगातार जो कुवैत है वो लगातार वहाँ पे एक्सपर्ट लोगों को निकाल रही है और कुवैतियों को वहाँ पे डाला जा रहा है। तो ये दोस्तों थोड़ी चिंता की बात है क्योंकि हर एक डिपार्टमेंट से अब वहाँ पे एक्सपर्ट लोगों को निकाल के कुवैतियों को डाला जा रहा है।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते, जो कि साथियों कोर्ट की तरफ से आ रही है। कोर्ट की तरफ से दोस्तों अपील किया गया है काउंसलर वाइल अतीकी साहब वहाँ पे, जिनमें से एक मजान अल जरहा को और नवाफ अल सलाही को पाँच सालों की दोस्तों वहाँ पे सजा दी गई है। लगभग 1.336 मिलियन दिनार का वहाँ पे जुर्माना लगाया गया है मनी लॉन्ड्रिंग केस को लेकर। तो काफ़ी दिनों से दोस्तों इन दोनों पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा था, अल जरहा पर और अल सलाही पर। तो पाँच सालों की सजा इन, इन लोगों को सुनाई गई है। केस नंबर चौदह बटे चौदह उनतीस बटे टू थाउजेंड ट्वेंटी, इसके तहत दोस्तों रेजोल्यूशन नंबर रजिस्टर नंबर तीन सौ सत्तर बटे दो हज़ार बीस के तहत उनको पाँच सालों की सजा सुनाई गई। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी लगी। कोई भी मन में आपके सवाल हो खबर को लेकर, कोई आपको डॉट मन में होता है तो अरब टाइम्स के ऑफिशियल वेबसाइट पर निकाल के आप खबर को पढ़ सकते हो, वहीं से निकाल के मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पर इंग्लिश में लिखी होती है, मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बताता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।